Hello friends, R P publishing house में आप सभी का स्वागत है। हमारे द्वारा बनाए गए वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।
हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण एवं उपयोगी टॉपिक लेकर आया हूँ, Classroom Amplification Device. यह श्रवण यंत्र का एक भाग है। पिछले वीडियो में श्रवण यंत्र के प्रकार के बारे में मेरे द्वारा बताया गया था कि श्रवण यंत्र दो प्रकार के होते हैं, व्यक्तिगत श्रवण यंत्र और सामूहिक श्रवण यंत्र। तो Classroom Amplification Device सामूहिक श्रवण यंत्र के अंतर्गत आता है। इसके अंतर्गत भी विभिन्न प्रकार के श्रवण यंत्र हैं जो इस वीडियो के माध्यम से हम देखेंगे। इसके अलावा R P Publishing House द्वारा श्रवण श्रवण बाध्यता का आधार एवं श्रवण विज्ञान प्रबंधन नामक पुस्तक का प्रकाशन किया गया है। आप इस पुस्तक के माध्यम से Classroom Amplification Device और श्रवण यंत्र के प्रकार के बारे में विस्तृत जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए हम देखते हैं Classroom Amplification Device क्या है। तो जो व्यक्तिगत श्रवण यंत्र होता है वह एक श्रवण बाधित व्यक्तियों के लिए जो है एक प्राथमिक जो है श्रवण विस्तारक यंत्र के रूप में कार्य करता है और इसका प्रयोग जो है एक श्रवण बाधित बालक जो है अपने मौखिक संप्रेषण को विकसित करने के लिए प्रयोग करते हैं। और जो आपका व्यक्तिगत श्रवण यंत्र है वो एनालॉग और डिजिटल और अन्य भी प्रकार के जो है पाए जाते हैं और इसके कुछ सीमाएं होती हैं जिसके वजह से जो आपका मौखिक संप्रेषण या जो संप्रेषण है वो प्रभावित हो सकता है, जैसे शोरगुल वातावरण से और जो उसकी आवृत्ति की जो सीमाएं हैं उसके वजह से जो है आपका व्यक्तिगत श्रवण यंत्र से एक बालक के मौखिक संप्रेषण जो है प्रभावित हो सकता है। तो इसको देखते हुए जो है Classroom Amplification Device का जो है निर्माण किया गया है। अमूमन हम देखते हैं कि एक क्लासरूम में जो बालक जो है छः से आठ की संख्या में बैठे होते हैं और उन्हें अब अगर Classroom Amplification Device का उपयोग नहीं करना हो तो अपने व्यक्तिगत श्रवण यंत्र का प्रयोग करना होता है। तो उस स्थिति में जो है इस प्रकार की जो आवृत्ति सीमा संबंधी समस्याएं और शोरगुल वातावरण संबंधी समस्याएं देखने को मिलती है। इसके साथ साथ क्लासरूम में शिक्षक और बच्चे के बीच में डिस्टेंस इतना ज़्यादा हो जाता है कि शिक्षक के द्वारा जो भी चीज़ों को सिखाया जाता है, बताया जाता है, वो छात्र उस बात को सुनने में असमर्थ हो जाते हैं, जिसके वजह से जो है उनके संप्रेषण कौशल में जो है विकास नहीं हो पाता है और बेहतर तरीके से वो ज्ञान को अर्जन नहीं कर पाते हैं। तो इन सारी समस्याओं को देखते हुए जो है आपका Group Amplification का निर्माण किया गया है, जहां पर एक साथ जो है छः से आठ बच्चे जो है आपके श्रवण यंत्र का प्रयोग करके शिक्षक द्वारा बताई जा रही जानकारी को वो प्राप्त कर सकते हैं। तो उसे हम Classroom Amplification Device कहते हैं। तो अगर हम Classroom Amplification Device की अगर हम कुछ अगर विशेषताएं देखें तो निम्न प्रकार की विशेषताएं हैं कि इसमें प्रत्येक बच्चे जो है प्रत्येक कान के लिए जो है व्यक्तिगत श्रवण यंत्र जो है यहाँ पर उपलब्ध जो है होना चाहिए। ठीक, अगर हम शैक्षणिक दृष्टिकोण से अगर हम देखें तो प्रत्येक बालक के लिए प्रत्येक कान के लिए उसे व्यक्तिगत श्रवण यंत्र उपलब्ध होना चाहिए। उसके बाद जिस प्रकार शिक्षक की ध्वनि सुनाई पड़ रही है उसी प्रकार अन्य छात्रों की जो ध्वनि सुनाई देनी चाहिए, ये भी आवश्यक होती है। अगर हम श्रवण विस्तारक यंत्र की बात करें या विस्तारण की बात करें, स्वयं की वाणी को मॉनिटरिंग करना संभव होना चाहिए। ठीक, कक्षा में शोरगुल के प्रभाव को कम करना चाहिए। ठीक, इनको चलाना और रख रखाव करना सरल होना चाहिए। तो इस प्रकार की अगर हम देख सकते हैं कि जो आपके Classroom Amplification या एम्पलीफिकेशन जो डिवाइस है उसमें इस इस प्रकार की चीज़ें होनी चाहिए। इसके अलावा हम कह सकते हैं कि इलेक्ट्रो एकॉस्टिक फीडबैक जो है आपकी फ्लेक्सिबिलिटी और आवृत्ति कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है, एकोमोडेट का भी जो है आपका व्यवस्था होना चाहिए, जिससे कि जो है सारे बच्चे उसका उपयोग कर सकें। तो ये चीज़ें हैं। इसके अगर हम प्रकार देखें तो ये कितने प्रकार के होते हैं, तो ये मुख्यतः चार प्रकार के होते हैं। एक तो Hard-Wire System है, दूसरा Loop Induction System है, तीसरा इंफ्रारेड सिस्टम है, चौथा आपका फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेट सिस्टम है जिसको हम FM system बोलते हैं। तो ये चार प्रकार के आपके Classroom Amplification Device है और यह सामूहिक रूप में जो है आपका ये श्रवण यंत्र का प्रयोग किया जाता है आपके क्लासरूम के संदर्भ में। अब यहाँ पर हम Hard-Wire System की अगर हम बात करें तो Hard-Wire System सबसे पुरानी प्रणाली है। इसमें क्या होता है कि इसमें जो है आप देख सकते हैं कि बच्चों के जो टेबल है उस टेबल पे ही आपके ये जो आ, आपका माइक्रोफोन, इसके अलावा वॉल्यूम कंट्रोल और ये सारी चीज़ें, हेडफोन, इस प्रकार की व्यवस्थाएं जो है होती है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये बालक है, ये बालक बैठे हुए हैं, ये यू शेप में है आपका। यहाँ पे ये टीचर है, टीचर के पास माइक्रोफोन है, ये आपका एम्पलीफायर है, उसके बाद ये आपका यहाँ से ये जो है जंक्शन बोर्ड है जो कनेक्ट होता है और ये आप देख सकते हैं कि ये सबके जो है हेडफोन है। तो अब ये काम कैसे करता है कि आपके ये जो Hard-Wire System है एक साथ छः से आठ बच्चे जो है इसका प्रयोग कर सकते हैं। और बच्चों के जो टेबल है उस टेबल पे ही आपके जो है वॉल्यूम कंट्रोल या आप कह सकते हैं कि सेटअप बॉक्स लगा दिया जाता है, जिससे कि वो चीज़ों को नियंत्रित कर सकें। तो उसमें जो है आपका एक वॉल्यूम कंट्रोल होता है, हेडफोन होता है और माइक होता है। ये तीन चीज़ें जो है उनके टेबल पर लगा लगा दिया जाता है। उसके बाद एक एम्पलीफायर बॉक्स होता है और टीचर के पास एक अपना माइकफोन होता है। अब ये काम कैसे करता है कि जैसे ही टीचर माइक से जो बोलेगा तो जैसे कि मैं पूर्व में बताया था कि हियरिंग एड में जो माइक्रोफोन है वो माइक्रोफोन क्या करता है कि आपके साउंड एनर्जी को कैच करता है और फिर उसे विद्युतीय एनर्जी में परिवर्तित कर देता है और फिर वो एम्पलीफायर में यहाँ पर जो एम्पलीफायर है आपका बॉक्स है इसके अंतर्गत यहाँ ये जाता है और यहाँ पे एम्पलीफाइड कर दिया जाता है और फिर ये वायर जंक्शन के माध्यम से आपका ये सारे बच्चों के बॉक्स में इस तरीके से चला जाता है। अब यहाँ पर क्या है कि जैसे ही ये आपका जो है एम्पलीफाइड की हुई विद्युतीय तरंग यहाँ पे गई तो ये आपका वॉल्यूम कंट्रोल है, वॉल्यूम कंट्रोल के साथ यहाँ हेडफोन लगा हुआ है। तो हेडफोन में क्या है कि आपका जो है स्पीकर लगा होता है तो वो क्या क्या करता है कि आपका जो है रिसीवर उसमें होता है जो कि आपके एम्पलीफाइड की हुई ध्वनि को फिर वह पुनः साउंड एनर्जी में परिवर्तित कर देता है, जिससे कि वो बच्चा उसको सुन सकते हैं। और यहाँ पर जो है सभी के पास दो जो है वॉल्यूम कंट्रोल के लिए लेफ़्ट और राइट के लिए जो है होता है कि जो बच्चा अपने श्रवण दोष के अनुसार उसको घटा और बढ़ा सकता है। तो इस तरीके से जो है आपका ये Group Amplification Device होता है। अब यहाँ पर जब अगर टीचर को कोई प्रश्न पूछना है तो इस बॉक्स के अंदर माइक लगा होता है और जैसे ही वो माइक से वो, वो प्रश्न पूछेगा तो जो जो फंक्शन टीचर के द्वारा यहाँ पे हो रहा था कि माइक्रोफोन उसको कन्वर्ट करके विद्युतीय रूप में परिवर्तित करके एम्पलीफायर में भेजता था, फिर हेडफोन जो है उसको आपके साउंड एनर्जी में परिवर्तित कर रहा था। उसी तरह से यहाँ पे बच्चा जब जैसे ही माइक से वो बोलेगा तो वो विद्युत आपके साउंड एनर्जी को कैच करके विद्युतीय एनर्जी में परिवर्तित करके यहाँ पे भेज देगा। फिर वो आ जाएगा आपके यहाँ पर एम्पलीफायर में। एम्पलीफायर फिर क्या करेगा, उसको एम्पलीफाइड करके इस वायर के माध्यम से आपके यहाँ पर चला आएगा। तो यहाँ पर टीचर के पास स्पीकर होगा और पुनः स्पीकर उसे आपको जो है साउंड एनर्जी में परिवर्तित कर देगा आपको रिसीवर, और जो है शिक्षक सुन पाएगा कि शिक्षक के द्वारा किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं या क्या उसके द्वारा जवाब दिए गए हैं। तो इस तरीके से जो है आपका Hard-Wire System कार्य करता है।
अब हम इसके एडवांटेज देखें तो Hard-Wire System के एडवांटेज क्या है, तो सबसे पहला ये है कि इसमें जो है आपका सिग्नल की जो आ, हम गुणवत्ता की बात करें तो वो बहुत ही अच्छा होता है। इसमें सिग्नल की गुणवत्ता अच्छा होता है क्योंकि इसमें आप देख सकते हैं कि जो मशीन है, एम्पलीफायर है या जो माइक है, ये सारी चीज़ों की जो साइज है वो थोड़ा सा बड़ा होता है, जिसके वजह से जो है आपकी साउंड की बढ़ाने की जो कैपेबिलिटी है वो ज़्यादा होती है। उसके बाद अगर हम अगला इसका अगर हम लाभ देखें तो प्रत्येक बच्चे की, की जो आवश्यकता के अनुसार इसमें ध्वनि जो है वो प्रदान करता है कि बालक जैसा जिस जितना उसका श्रवण दोष है उस श्रवण दोष के अनुसार इसमें ध्वनि को घटा बढ़ा सकता है, एडजस्ट कर सकता है, सुन सकता है। उसके बाद जो है इसमें आवाज़ की जो संकेतक की जो मात्रा है वो काफ़ी अच्छा पाया जाता है। अच्छी क्वालिटी में जो है वो साउंड को आपके कान तक, छात्रों के कान तक पहुंचाता है, जिससे कि वो अच्छे समझ सकते हैं। एक और अगर और भी हम इसके एडवांटेज देखें तो एक साथ जो है एक समय में एक साथ जो है ज़्यादा बच्चे जो है छः से आठ बच्चे इसका प्रयोग कर सकते हैं। अगर हम इसमें डिस्टॉर्शन देखें तो डिस्टॉर्शन कम होता है, ठीक। जिस तरीके से आपके लूप इंडक्शन अगर हम बात करें या इंफ्रारेड में तो जो डिस्टॉर्शन होता है इसमें ये डिस्टॉर्शन नहीं होता। ये सारे इसके एडवांटेज हैं। अगर हम डिसएडवांटेज एडवांटेज की बात करें, अगर हम इसकी सीमाएँ की बात करें तो सीमाओं में सबसे क्या है कि माइक्रोफोन और जो इसका आपका रिसीवर है वो दोनों एक साथ होने के कारण जो है या पास पास होने के कारण जो है क्या होता है कि साउंड में डिस्टर डिस्टर्शन हो सकता है। इसके अलावा जो है अगर हम देखें तो माइक्रोफोन जो है शिक्षक के टेबल पर फिक्स किया जाए जाए या छत से लटकाया जाए तो इसमें जो है स्थित स्पीकर जो है क्या करता है कि वो ध्वनि को जो है कमज़ोर बना देता है। जैसा कि मैं अभी आपको बताया कि माइक और स्पीकर जो है पास में होने की वजह से जो है साउंड में डिस्टर्शन हो जाता है। शिक्षक और जो है छात्र तार से जुड़े होते हैं, जिससे कि क्या होता है उसकी मोबिलिटी बाधित हो जाती है, आवागमन प्रभावित हो जाती है। जितना समय उसे यूज करना है क्लासरूम में उतना ही समय वो बैठकर यूज करेगा। उसके बाद देखा जाए कि इसकी आकार जो है थोड़ा सा बड़ा होता है, जिसकी वजह से इसको ले जाने ले आने में थोड़ा समस्या होती है। इस तो ये चीज़ें। इसके अलावा जो है हेडफोन की अगर हम बात करें तो हेडफोन में जो इसके रख रखाव में जो है असुविधा महसूस होती है। और हेडफोन ये भी है कि हेडफोन बच्चे जो है ज़्यादा समय तक उसका यूज नहीं कर पाता है, तो ये भी एक चीज़ें हैं।
तो इस प्रकार से आपका ये Hard-Wire System था और ये इसका एडवांटेज और डिसएडवांटेज था। तो आपके एग्ज़ाम में जो है Hard-Wire System के बारे में पूछता है और इसमें ब्लॉक डायग्राम बनाकर फिर आपको ये डायग्राम बनाना होगा और इसके पार्ट्स को एक्सप्लेन करना होगा और साथ में एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में लिखना होगा। तो इस तरीके के विश्वविद्यालय द्वारा प्रश्न पूछे जाते हैं और मैं आशा करता हूं कि मेरे द्वारा बनाया गया वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा। प्लीज़ इस वीडियो को जो है अपने दोस्तों मित्रों में शेयर करें, जिससे कि वो भी Hard-Wire System के बारे में जानकारी प्राप्त कर सके। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट बॉक्स में हमें जो है कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमें बताएं कि और किस प्रकार के वीडियो हमें बनाने की ज़रूरत है। धन्यवाद।